नमश्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत शवागते दोसों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17-18 और 19 अक्टूबर के आपकी राशी के महा राशी फल के बारे में शब से पहली दोसों जिनका भी अश्मे बर्तरी है या फिर एनवर्सरी है आप शबी को मेड़ तरब शे लेर शारे शुख काम नाए आप दिन दोगनी रात चोगनी तरखी करें तो आई दोसों से के शवाद बात करते हैं याश्मे गरों के सिदिके शूंगी क्या क्या योग बनेंगी और इन शवाद के शुख का शवाद की राशी पर क्या होगा कि नकिन चीज़ां को लेकर याश्मे आपको श्रावधन ने नहाँगा और आकिर कौन कौन्स वेकारी आपके लिए भाग़े शलूँगे दोसों याश्मे आपका अलब लाइब के शरहेगा श्वास्त के सरेगा केरी केशरेगा दोस्फों इने तीन दिनों में आपका पारिविडिक ज्यूण केशरेगा आर्थिक सिती और धन को लेकर सिती यांक केट से वोगा दोंगे इन शबी की महत्त पुण जन कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्गुल लिमेश ना करें और सुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें वीडियो के अंतर में बहुत अच्छे उपाई है जिनिया आपकर गिन्दों को और बेज़ादा लाभकारी बना पाएंगे उच्छे पहले दोस्तों याप चैनल पर नए है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाद भी बेल आइकन को प्रेश करके और पर श्रेट कर दें तो आज दोस्तों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गरहों के सितिक बारे में सब्सेपली दोस्तों 17 अक्टूवर की बात करें तो दूस्तों इंधिर अभीवार का दिन रहेगा शुकल पत्सकी द्वासे तितीर ही और दिन सत्विश्य नम का नश्यत रहेगा योग की बात करें तो धूर नम नाम खाशू क्यों करें और रहुकल को समय शाम के चार बचकर उन्तेश मट से जीकर शाम के पाल बचकर पच्पन मट रहेगा दोस्तों ध्यामरे आप रहू कल के समय में कोभी शुब और महत्कुन कारें को पिल्कुला करें और दोस्तों चंदरमाई दिन कुम्राशी को प्रांद मेहिन राशी में शंचार कर जाएगे वे दोस्तों अगले दिन की बात करें तो दोस्तों अगले दिन शुमवार का दिन होगा तरोदोसी तिती और पुरु भातर पता नाम को नचतर और शुब और शुब और रहू कल के समय दिन शुब के साथ बचकर चोवन मट चलेकर शुब की नौ बचकर बिश्मट रहेगा औ आकरी दिन 19 अक्टूर की बात करीं, तो दोस्तों में इस दोस्तों इस दिन मंगलवार का दिन होगा, चद्रोदसेतिती, उतरा पातर पर अनना चद्र और इस दिन हर्शन नाम का शुपिग रहेंगे. ये दोस्तों और इस दिन रहो कलकश में शाम के तीन बचकर दो मिनट शले कर शाम के चार बचकर अठाईश मरत रहेगा और दोस्तों इस दिन भी चन्रमा मिन राशी में ही संचार करेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं तीन लों की जुद्गरहों के सती है और चनरमा के जुद्गोचर है आपकी राश्यू पर क्या क्या प्रभाव लेकर आती है चली दोस्तों बात करते हैं पूरी विश्थार्शी दोस्तों इन दोनों में अध्यात्मिक छेत्रों से भिखास हो सकता है किसी तरह की कला सजावट से समधित छेत्रों में आपकी जो यह रुची हो सकती है पढ़ाई लिखाई से समधित लाब प्राप्त होने की जो है समभावना बन रही है यदि आप किसी तरह का कोई कौर्श क करने का प्रयाश कर रहे हैं तो दोस्तों इन दिनों में अपट इनमें सफल और इस दियां बेहतर हो सकते हैं भाग का शाथ देगा वह अगर आपकी नेटव के लोंगर बास करें किछ जो आपके लिए शमय होंगे इंदरों में उच्छ अधिकारियों से बिवाद होने की संभवना रहेगी दोस्तों के साथ कुछ संभन भिगड़ सकते हैं दूसरों से अपना बरताव जो है आप अच्छा रखें वह दोस्तों इंदरों में अगर आप सांस रखें तो यह जो ब कैसे पर सब्सक्राइब का निर्मान करने वाला शमय होगा आपके लिए कुछ मामलूं में का दूसरों कुछ मामलों में यहता हो सकता है कि आपको थोड़ा गुसा आफना राज्जी जो है जारी करने करनी पर सकती है तुस्तर इस तरह के जो व noun तरह की पष्थोतियों पर बिजह पाशकती हैं दोस्तों इंद्रहों में आपके लिए जो दिन हुंगे अध्यातपिंगे उनठी के लिए भी अच्छा दिन होगा वे दोस्तों इंदों में अगर आपकी करेड को लकर बात करें यह जो आपके लिए शमय होंगे इंदों में आपके करेड के मामले में कारेस्तर पर आपके लिए परस्तियां मिली जूली सी रहेंगी करेड के लिए आसे यह जो दिन है शमाने रहेगा वहें दोस्तों कारेशेदर पर परिवार का माहौल जो है अच्छा रहेगा और मित्रों परिवार के शाथ जो है आप दिन का अनंद परमूद और मनरोंजन में बिदा सकते हैं जिसके मन पर फुलित रहेगा जो शमय होंगे इन दिनों की मद के बाद जो समय होगा वायपार की अनुकूल वातरण जो है सरजित होगा वग्या दोस्तों इन दोनों में अगर आपकी लव-लाइब को लोकर बात करें तो इस जो आपके लिए शमय होंगे इन दोनों में साथी के साथ मद्वेत के कारण प्रेम समन्थ में परिशानी वह फिर तना उठ्पन हो सकता है बच्चों को भी किसी जो परिशानी का इंदनों में सामना करना पड़ सकता है लेकिन दोस्तों जिवन साथी को इस समय का लाप राप्त होगा यह जो आपके लिए शमय होंगे इंदनों में आपको किसी पारिवरी कारिकरम में सामिल होने का भी मोका मिल सकता है वही दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी हेल्थ को लगकर बात करें तो आपको हाथों में चोट लग सकती है कोई भी काम जो है आप शतर का तरीके से करें यह जो आपके लिए शवयों के शाड़िक और मांसिक ताजगी के साथ घर में भी आप आनन्द का वातारण महसूस कर सकते है वही दोस्तों इन दिनों में आपका भागविशाली रंग रहेगा केसरी और भागविशाली अंक रहेगा साथ वही दोस्तों इन दिनों में परवर्तियों शेरहित विस्तरांती पूर्ण दिन होगा आप अत्यधिक उत्साई और महतवार कांग्ची यसमे होंगे मित्रों के साथ मिलन मुलकात यसमे आपको आनन्द देगा आपका जो सुसुप्त मन है यसमे अधिक शक्री होगा अतरा दोस्तों इंद्रों में आप इस फूर्ती का अनुभाव करेंगे तो आपको जरूर सफलता मिलेगा ऐसा गिनेज जी विश्वास पुरवक कहते हैं दोस्तों कलाम और रंजन या फिर परशार माध्यों में के छेतर में लगेवे जो वेक्ती है उनको इंद्रों में लाव मिल सकता है पत्रकारों, प्रेस रिपोर्टर तथा लेखकों के लिए जो दिन है अनुकुल दिन होगा परंतु कोई नया कार जो करने के लिए जो दिन है अनुकुल दिन नहीं होगा यसा गिनेज जी कहते हैं गर आपकी वित इस्धिति की बात कहें तो इन दोस्तों में आपके लिए जो समय होँगे आपके धनकुल कर जो हिस्थितिया होँगी दुसरों को शहे चाही राशा दिखाने के लिए आप उनके कारी की जांच कर सकते हैं आपको अपने जीय जीवन की बात करें तो वह अपने प्यार के साथ तरक होने की समवन है अपने शाथी को खुझ रखने के लिए नमर होने का प्रयास करें तो आप की जो भावना है वह पहतर टृ8 शाप श्रमाल सकेंगे हैं वही दोस्तों दोनों में अगर आपकी आर्थिक सिदी की बात करें तो जिनेश जी का मानना ैं । क्योंकि पेसे के मामल में आपकी इस्तिती जो है तंग होने वाली है आपके पास पैसे कंने के बारे में कुछ विचार हैं और आप अपना खुद का रस्ता प्रस्त करेंगे को में दोस्तों गिनेज जी आपको श्तलाह देते हैं पर साही तरीके से उप्योग करें और लंबित कारियों पर जो है आप अधिक ध्यान दें ध्यान को केंद्रित करें और उसके बाद यह जो समय होंगे आपको कुछ जरूरी काम जल्दी-जल्दी पूरे करने पड़ सकते हैं इसके अलावा जो अच्छे मूड में आप यस में रहेंगे वह दो आये खर्चे आर्थिक बोज बढ़ा सकते हैं आपको अपने रोजमर्रा के कामों से चुटी लेकर इन दुनों में दोस्तों के शाथ घुमने का कारिक्रम बनाना चाहिए यह जो समय होंगे आपके दिल की धड़कन है अपने पीर के शाथ ताल से ताल मिलाती है जो मालूम ह दोस्तों आप खूद को समय देना जानते हैं और इन दिनों में आपको काफी खाली समय मिलने वाला है खाली समय में आप जो है कोई खेल कर सकते हैं या फिर जिम जा सकते हैं दवाइक जीवन के दिश्टी कौन से देखें तो यह जो दिन होंगे चीजें आपके पक्ष में जाती हुई नजर आ रही है और सांती का यसमिझ आपकी वास आपकी दिल में रहेगा और इसलिए आप घर में भी अच्छा महहल बना पाएंगे साथी दोस्तों इंद्रों में आप जो है नाने से पूरो नावी में तेल लगा कर फिर से पूरे शरीर में तेल लगाएं उसके बाद असनान करें इससे आपके आर्थी जिदी जो है और भी बहतर होंगी दोस्तों यह शुमें आपको कौन से महत्पून उपायब को करना चाहिए दोस्तों आपको बदा दें कि मिर्तियो तुल कष्ट गरत रोगी को छुटकरा दिलाने के लिए जो के आटे में तील एवंग सर्षों का तेल मिला कर जो है मोटी रोटी बनाए और उसे रोगी के उप के लिए बहुत ही बागिशाली शावित होंगी आपके शमश्याओं कांत होगा और रोगी तंदरुस भी होगी तो दोस्तों यह श्मीं आप इनुपायल को कर सकते हैं यह आपके लिए बागशालेंगी और शादी दोस्तों और एशेय अधिक जानकारियों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले शाती बेल आइकन को प्रेश करकि और पर शेयर कर दें